नमस्कार, आदाब। NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। संसद में किसानों की मांग उठाने के लिए सांसदों को पीपल्स व्हिप जारी किया गया। दिल्ली NEET में ओबीसी आरक्षण को लेकर दिल्ली Bhim Army ने किया ओबीसी आयोग का घेराव। पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय फ़ोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी की Afghanistan में मौत। चौथी खबर यूपी से, Kanwar Yatra पर Supreme Court सख्त, कहा इंसानी जीवन सबसे ज़रूरी। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में अड़तीस हज़ार नौ सौ उनचास नए मामले, 542 मरीजों की मौत। भारत के सभी किसानों की ओर से संयुक्त किसान मोर्चा ने 15 जुलाई को एक पीपल्स व्हिप जारी किया है। पीपल्स व्हिप लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसदों को जाएगा। सांसदों को सूचित किया जाता है कि सरकार के काम से संबंधित आम जनहित के किसी भी मामले को संसद और सांसदों के समक्ष लाने के नागरिकों के लंबे समय से स्थापित संवैधानिक अधिकार के अनुसार पीपल्स व्हिप जारी किया गया है। इस संबंध में सांसदों को उस पर ध्यान देने और उस पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया जाता है और इसे उन मतदाताओं के प्रत्यक्ष निर्देश के रूप में माना जाना चाहिए जिन्होंने उन्हें सांसद संसद सदस्य के रूप में चुना है और जिनके प्रति वे संवैधानिक रूप से जवाबदेह हैं। पीपल्स व्हिप ने संसद के दोनों सदनों में सांसदों को Kisan Andolan की मांगों अर्थात कोविड के समय में केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए तीन कृषि कानूनों को निरस्त करने और किसानों की सभी फसलों के एमएसपी पर कानूनी गारंटी के लिए कानून बनाने का निर्देश दिया है। और जब तक केंद्र सरकार संसद संसद के पटल पर किसानों की मांगों को स्वीकार करने का आश्वासन नहीं दे देती, तब तक सदन में कोई भी अन्य कार्य करने की अनुमति नहीं देने का निर्देश दिया है। सदनों को सांसदों को सदनों से वॉकआउट ना करने के भी निर्देश दिए गए हैं, जिससे सत्ताधारी दल बिना किसी बाधा के अपना काम कर सकें। और यदि सा, सांसदों को सदनों के अध्यक्ष द्वारा निलंबित भी किया जाता है तो भी उन्हें सदन में जाकर केंद्र सरकार का विरोध करने का निर्देश दिया गया। पीपल्स व्हिप ये स्पष्ट करता है कि यदि संबंधित सांसद व्हिप के निर्देशों को स्वीकार करने और उसके कार्यान्वयन में विफल रहते हैं तो भारत के किसान हर पटल पर उनका विरोध करने के लिए बाध्य होंगे। दिल्ली की सीमाओं पर करीब आठ महीने से प्रदर्शन कर रहे आंदोलनकारी किसानों ने कहा कि 22 जुलाई के 22 जुलाई से मानसून सत्र के अंत तक संसद के बाहर उनका विरोध शांतिपूर्ण होगा। अगला लक्ष्य उत्तराखंड और Uttar Pradesh में आंदोलन को मजबूत करने का बताते हुए प्रदर्शनकारियों ने कहा कि इन दोनों राज्यों के ज़िलों में 1 से 25 अगस्त तक बैठकें होंगी और उसके बाद 5 सितंबर को मुजफ्फरनगर में महापंचायत होगी।
शुक्रवार को Bhim Army और आज़ाद समाज पार्टी ने दिल्ली स्थित अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के राष्ट्रीय आयोग का घेराव किया और आयोग के चेयरमैन से मिलकर अपना ज्ञापन सौंपा। प्रदर्शनकारियों ने आग्रह किया कि NEET में ओबीसी के लिए उनकी आबादी के अनुपात में आरक्षण बढ़ाया जाए, जबकि Bhim Army के प्रमुख चंद्रशेखर आज़ाद ने बृहस्पतिवार को ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से राज्य स्तर पर राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा यानी NEET में ओबीसी के लिए आरक्षण सुनिश्चित करने का आग्रह किया। देखिए न्यूज़क्लिक की ग्राउंड रिपोर्ट।
Bhim Army जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। ओबीसी आरक्षण बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। NEET में ओबीसी आरक्षण पे हमला करना बंद करो।
जब से देश आज़ाद हुआ ओबीसी के लिए तब से ही कोई स्कीम नहीं बन रही थी। नब्बे इक्यानवे बानवे में मंडल कमीशन आया। मंडल कमीशन की जो सिफारिशें थी उसमें बावन परसेंट ओबीसी को आरक्षण मिलना चाहिए था, परंतु वो भी उस समय भी जो वहाँ कांग्रेस की मौजूदा सरकार उसके बाद आई, उसने इस आरक्षण को ख़त्म कर दिया, सत्ताईस परसेंट आरक्षण दिया। और अब जो यह सेंट्रल गवर्नमेंट है इसने आरक्षण को ओबीसी के को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है, जिसमें उन्होंने माननीय मद्रास हाई कोर्ट के जजमेंट को भी अवहेलना कर दी है, जो कि यदि संवैधानिक रूप से देखा जाए तो यह हमारा मौलिक अधिकार है। यह आरक्षण का मुद्दा कोई ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति को आगे बढ़ाने के लिए, ये एक समाज में जो लोग पिछड़े हुए लोग हैं उन्हें समानता मुख्य धारा में लाने के लिए इस आरक्षण की व्यवस्था थी।
अप्रैल, दो अप्रैल को भी जो है Supreme Court के माध्यम से पीछ, सरकार के पिछले दरवाजे से Supreme Court के माध्यम से सरकार की भाषा बोलते हुए जो है Supreme Court ने दो अप्रैल को जो है एस सी एक्ट भंग किया था। उसके बाद 200 पॉइंट रोस्टर भंग किया था और आज आप देख सकते हैं आज Supreme Court आज जो है दोबारा सरकार कोर्ट के माध्यम से ही जो है ये आरक्षण भंग किया, आरक्षण जो है NEET में आरक्षण बंद किया गया है। ये कहीं ना कहीं जो है सोची समझी साजिश है, साजिश है बहुजन समाज के लोगों को बढ़ते बढ़ते हुए नौजवानों को जो है उनके कदमों को रोकने की साजिश है। आज हमारा जो है हम लोग सभी पूरी दिल्ली इकाई के लोग जो हैं यहाँ इकट्ठे होकर, बहुजन समाज के लोग यहाँ पे इकट्ठे होकर अपना ज्ञापन देंगे और NEET में आरक्षण जो ख़त्म किया गया उसको वापस दोबारा जो है उसको स्थापित करने की मांग करेंगे।
कोर्ट सरकार का एक हिस्सा है, कोर्ट सरकार से बाहर नहीं है। जब हम सरकार की बात करते हैं तो उसके तीन अंग होते हैं, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। तो न्यायपालिका सरकार का हिस्सा है, सरकार से अलग नहीं है, कोई आसमान से टपका हुआ संगठन नहीं है। कार्यपालिका इसी संविधान द्वारा बनाया गया है, पहली बात। तो ये संविधान हमको अधिकार देता है कि हम Supreme Court को गैर संवैधानिक नीतियों का भी विरोध कर सकते हैं संवैधानिक तरीके से, जैसे हम कोलिजियम सिस्टम का विरोध करते हैं। Supreme Court ने दो अप्रैल, Supreme Court ने जब एस सी एक्ट खत्म किया गया था, खत्म किया था तो दो अप्रैल 2018 को हम लोग भारत बंद किए थे, जीते थे। Supreme Court के आदेश के द्वारा जब रविदास गुरुघर तोड़ा गया था तो 21 अगस्त 2019 को हम लोग प्रोटेस्ट किए थे, अपने हक को जीते थे। Supreme Court द्वारा जब 23 लाख आदिवासियों को उनके जमीन से बेदखल करने की बात की गई थी, 2 मार्च 2019 को हम लोग प्रोटेस्ट किए थे और जीते थे। Supreme Court द्वारा जब 13 पॉइंट रोस्टर खत्म करने की बात की गई थी तब हम लोग लड़े थे और क्या नाम है कि पाँच मार्च 2019 को प्रोटेस्ट करके जीते थे। आज अगर Supreme Court के बयान द्वारा और रिट संख्या पाँच सौ छियानवे अब्लिक दो हज़ार पंद्रह द्वारा जब OBC Reservation को छीना जा रहा है, तब भी हम लड़ेंगे, Supreme Court के आदेशों के खिलाफ लड़ेंगे। ये ये अधिकार हमको Supreme Court खुद देता है, ये अधिकार हमको बाबा साहब का संविधान देता है। 2017 से लेकर सर आज तक की बात करूं, पिछले चार सालों में ग्यारह हज़ार सत्ताईस ओबीसी छात्रों का जो एडमिशन था वो NEET में नहीं हो पाया। मतलब सरकार ने हमारे ग्यारह हजार से अधिक छात्रों का छात्रों के अधिकारों का हनन किया।
देखिए, ये इनका षड्यंत्र है और मैं ये कह सकता हूँ, जो बार बार ये कोर्ट की बात कहते हैं, ये आपको अपने आप को बचाने की बात करते हैं, नीयत इनकी खराब है। कोर्ट इस बात में कहाँ रोकेगी कि हर वर्ग को उसका प्रतिनिधित्व मिले? कहाँ कोर्ट इसमें बाधा है? अगर हम समानता के अधिकार की बात करते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन की जो रक्षक है, जो Supreme Court है, कहाँ मना करेगी, कहाँ रोकेगी वो? लेकिन बार बार आप लोगों, NEET का मतलब यह है कि आप लोगों की जो हायर एजुकेशन है, जो शिक्षा है, आप उसमें भी उनकी हिस्सेदारी नहीं देना चाहते, उन्हें पढ़ने नहीं देना चाहते। तो पढ़ने पर भी अगर आप रोक लगा रहे हैं तो आपकी मानसिकता समझ में आ रही है। ये जो है लगातार सरकार के जो काम है, ये देश विरोधी काम इन्हें मैं बोलूंगा, केवल समाज विशेष नहीं है, समाज विशेष के साथ साथ देश विरोधी इनके ये काम है और इसका विरोध होगा। और सरकार को ये समझना चाहिए कि आप NEET जैसी परीक्षा में आप बाधा लगा रहे हैं आप रोक। अगर अगर इसको देखें तो इसको ऐसे देख सकते हैं, आपका ध्यान होगा वर्धमान महावीर कॉलेज में एक बार जानबूझकर शेड्यूल कास्ट के 25 डॉक्टर्स को फेल किया गया था। जब जो है उसने कमीशन ने इस पे संज्ञान लिया, उसके बाद उन प्रोफेसर्स के खिलाफ में जो है एफआईआर हुई और फिर उन बच्चों के जो एग्जाम दोबारा से कराए गए वो सारे के सारे पास हुए। तो ये मानसिकता दर्शाती है कि आप एक समाज विशेष के प्रति कितनी घृणा आपके मन में बसी हुई है।
यदि सरकार ने आगे बात नहीं मानी तो आप मान लीजिए देशव्यापी सबसे बड़ा आंदोलन होगा, इससे बड़ा आंदोलन शायद कभी देखने को ना मिला हो।
समाचार एजेंसी रॉयटर्स में कार्यरत और पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय फ़ोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी की गुरुवार रात Afghanistan के कांधार में रिपोर्टिंग के दौरान मौत हो गई। सिद्दीकी उस समय Afghanistan की स्पेशल फोर्स के साथ सवार थे। वे तालिबान के खिलाफ अभियानों पर रिपोर्टिंग कर रहे थे। तेरह जुलाई को ट्वीट कर दानिश ने बताया था कि जिस गाड़ी में वे सवार थे उसे कैसे निशाना बनाया गया। उन्होंने लिखा था कि सुरक्षित बच जाने पर वह खुद को भाग्यशाली महसूस कर रहे थे। बता दें कि इससे पहले Afghanistan के कांधार से भारतीय वाणिज्य दूतावास के लगभग 50 राजनयिकों और अन्य स्टाफ को खराब हुए हालातों के बीच सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया गया था। तालिबान Afghanistan पर नियंत्रण हासिल करने की कोशिश कर रहा है क्योंकि अमेरिका ने लगभग दो दशकों बाद अपनी सेना को वहां से वापस बुला लिया है। भारत में Afghanistan के राजदूत फरीद मामुंजई ने फोटो पत्रकार की मौत के बारे में ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि कल रात कांधार में एक दोस्त दानिश सिद्दीकी की हत्या की खबर से दुखी हूँ।
भारतीय पत्रकार और पुलित्जर पुरस्कार विजेता अफगान सुरक्षा बलों के साथ थे। मैं उनसे दो हफ़्ते पहले उनके काबुल जाने से पहले मिला था। उनके परिवार और रॉयटर्स को प्रति संवेदना। Uttar Pradesh सरकार की ओर से Kanwar Yatra को मंजूरी दिए जाने के फैसले के खिलाफ Supreme Court में आज सुनवाई हुई। अब Kanwar Yatra पर केंद्र सरकार का बड़ा बयान सामने आया है। केंद्र ने कहा कि Kanwar Yatra की अनुमति नहीं दी जा सकती। केंद्र सरकार ने Supreme Court से कहा कि कोरोना के खतरे को देखते हुए कांवड़ियों को हरिद्वार से गंगाजल लाने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। केंद्र ने कहा कि यह सदियों पुरानी प्रथा है और धार्मिक भावनाओं को देखते हुए राज्य को टैंकरों के माध्यम से पवित्र गंगा जल उपलब्ध कराने के कराने के लिए एक प्रणाली विकसित करनी चाहिए। केंद्र ने कहा कि कोरोना की वजह से हरिद्वार से गंगा जल लेकर कांवड़ियों का अपने इलाके के मंदिर तक जलाभिषेक के लिए आना आना ठीक नहीं होगा। इसके लिए बेहतर होगा कि टैंकरों का, टैंकरों के ज़रिए गंगा जल जगह जगह उपलब्ध किया, कराया जाए। जस्टिस आर एफ नरीमन ने कहा कि कोविड ने सभी को प्रभावित किया है। उन्होंने कहा कि हम सब भारत के नागरिक हैं और यूपी सरकार अपने फैसले पर पुनर्विचार करे, नहीं तो हमें ज़रूरी आदेश देना पड़ेगा। Supreme Court ने कहा कि Kanwar Yatra फिजिकल तरीके से कराने पर पूरी तरह से रोक नहीं लगती, जिस पर केंद्र भी सहमत है। सोमवार को मामले की अगली सुनवाई होगी। यूपी के, यूपी सरकार के वकील ने कहा कि सरकार से निर्देश लेकर वे सोमवार को अदालत को जवाब देंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार 16 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के अड़तीस हज़ार नौ सौ उनचास नए मामले दर्ज किए गए हैं और 542 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चालीस हज़ार छब्बीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में एक हज़ार छः सौ उन्नीस मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ दस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ उनतीस हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख बारह हज़ार पाँच सौ इकतीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव दो आठ फीसदी यानी तीन करोड़ एक लाख तिरालीस हज़ार आठ सौ पचास मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर अब एक दशमलव तीन आठ फीसदी यानी चार लाख तीस हज़ार चार सौ बाईस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की उनतालीस हज़ार तिरपन लाख तिरालीस हज़ार सात सौ सड़सठ डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से अड़तीस लाख अठहत्तर हज़ार अठहत्तर वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।